मेरा नाम है सुनील और आप देख रहे हैं अपना लोकप्रिय यूट्यूब चैनल जिसका नाम है Sunil Jaswal Bibliophile. दोस्तों, इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे TGT ARTS COMMISSION की। दोस्तों, TGT ARTS COMMISSION 2020 का जो हुआ है उसका लेवल काफी ज्यादा हाई था। दोस्तों, यहाँ पे यहाँ पे एनालिसिस किया जाएगा कि कौन सा सब्जेक्ट जो है वो आपके लिए इंपॉर्टेंट है और कौन से सब्जेक्ट से ज़्यादा पेपर आता है। बहुत सारे बच्चों ने गलतियां की हैं। दोस्तों, अगर आपने TGT कमीशन दिया है, चाहे वो नॉन मेडिकल का हो, चाहे मेडिकल का हो या फिर आर्ट्स का हो, आपने जो गलतियां की हैं कमेंट बॉक्स में जरूर टाइप करें ताकि आपकी गलतियां आप लोग नेक्स्ट टाइम ना करें और मुझे भी उन गलतियों का एहसास हो सके और उसके ऊपर मैं रिसर्च करके थोड़ा काम कर सकूं। तो प्लीज़ आप लोग अपनी जो गलतियां हैं, जो आपका जिसकी वजह से आपका TGT कमीशन जो आपको क्लियर नहीं हुआ है, कमेंट बॉक्स में जरूर टाइप करें। तो चलिए बात करते हैं सबसे पहले सब्जेक्ट की। दोस्तों, इसमें TGT ARTS COMMISSION में 11 सब्जेक्ट होते हैं, जैसे कि आपके पास history, political science, economics, geography, psychology, science, English, Hindi, HPGK, reasoning, current affair. इस तरह से आपके 11 सब्जेक्ट बन जाते हैं। और history, political science, economics, geography, psychology, science, English, Hindi, HPGK, reasoning, current affair. दोस्तों, अगर आप लोग इन सब्जेक्ट को देखें तो कुछ सब्जेक्ट ऐसे हैं जो जिसमें ज़्यादा पेपर आता है, तो उसके बारे में भी हम लोग यहाँ पे कोशिश करेंगे देखने की। दोस्तों, यहाँ पे हम लोग एनालिसिस करेंगे 2018 से लेकर 2020 का, क्योंकि ज़्यादा पुराना जाएंगे तो उस समय 2016 का जो क्वेश्चन पेपर था उसमें उसका जो लेवल था वो उतना ज़्यादा हाई नहीं था, लेकिन 2018, 19 और 20 का जो पेपर था उसमें लेवल काफ़ी हाई था। तो चलिए बात करते हैं सबसे पहले HPGK की। दोस्तों, अगर आप लोग हिमाचल स्टेट की तैयारी कर रहे हैं तो HPGK automatically अपने आप में इंपॉर्टेंट हो जाता है। तो जब 2018 था तो उसमें HPGK के 25 क्वेश्चन आए थे। 2019 में 17 क्वेश्चन आए थे, जिसमें कि 8 क्वेश्चन जो थे वो कम हो गए थे। अब यहाँ पे बात करते हैं 2020 में, तो यहाँ पे भी आपके 17 क्वेश्चन ही आए हैं, सेम क्वेश्चन ही बचे हैं। तो HPGK भी आपके पास काफी इंपॉर्टेंट सब्जेक्ट बन जाता है। दूसरे सब्जेक्ट की बात करते हो, दूसरा सब्जेक्ट आपके पास है इकोनॉमिक्स, जिसमें कि आपके पास 2018 में 25 क्वेश्चन थे, फिर 9 क्वेश्चन आए, फिर इसके बाद 16 क्वेश्चन जो थे वो कम हो गए थे, लेकिन अभी फिर से यहाँ पे 22 क्वेश्चन आ चुके हैं। 2020 में इकोनॉमिक्स के 22 क्वेश्चन आए थे, जिसमें कि आपके कॉमर्स के क्वेश्चन भी होते हैं, फाइनेंस के क्वेश्चन भी होते हैं, बैंकिंग से रिलेटेड क्वेश्चन भी होते हैं। तो कुल मिला के इकोनॉमिक्स में ही इसे काउंट किया जाएगा, तो ये 22 क्वेश्चन होते हैं। अब आपका साइकोलॉजी, जिसमें कि आपके पास 2018 में 25 क्वेश्चन आए थे, 19 में आपके पास 17 क्वेश्चन थे, 8 क्वेश्चन कम हुए थे, लेकिन अब आप देखें 2020 में आपके टोटली 10 क्वेश्चन आए हैं। तो यहाँ पे भी अगर आप लोग साइकोलॉजी की वेटेज देखें तो कम हो गया। तो क्या आपको साइकोलॉजी पढ़नी चाहिए कि नहीं पढ़नी चाहिए, इसके बारे में भी हम लोग चर्चा करेंगे, लेकिन बाद में। चलिए अब हम चलते हैं नेक्स्ट सब्जेक्ट की तरफ।
नेक्स्ट सब्जेक्ट हमारे पास हिस्ट्री आ गया। दोस्तों हिस्ट्री में 2018 में आपके सतारह क्वेश्चन आए थे और 2019 में आपके पास 24 क्वेश्चन थे, सात क्वेश्चन इसमें इंक्रीज हुए थे। अब आप यहां पे देखें तो 20 क्वेश्चन आए हैं, तो इसका मतलब ये हुआ कि हिस्ट्री भी काफी इंपॉर्टेंट सब्जेक्ट बन जाता है। लेकिन दोस्तों इस बार जो हिस्ट्री के क्वेश्चन थे वो फैक्ट बेस्ड थोड़े कम थे और बेसिक्स पे ज़्यादा उन्होंने जोर दिया था। दोस्तों इसमें आपके एनसीईआरटी की किताबें अपने आप में काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाती हैं। किताबें कौन सी पढ़नी है इसके बारे में अगर आप लोग चाहते हैं कि फिर से एक नया वीडियो आए और उसमें उन किताबों को भी बताया जाए कि जो कि पेपर में यहाँ से क्वेश्चन पूछे थे, तो मैं इसके ऊपर एक वीडियो बना दूंगा। हालांकि इसके ऊपर वीडियो बना हुआ है, आप चाहें तो उसे देख सकते हैं। तो वहां से भी बहुत सारे जो भी मैंने किताबें रिकमेंड की थी, आपका 95% पेपर वहां से आया हुआ था। अब चलते हैं ज्योग्राफी की बात करते हैं दोस्तों। तो 2018 में 14 क्वेश्चन थे और फिर इसके बाद आपके पास थर्टीन क्वेश्चन आए। इसमें आपके पास एक क्वेश्चन ही कम हुआ था, यहाँ पे थोड़ी गलती हो गई है, एक क्वेश्चन कम हुआ था। लेकिन 2020 में फिर से आपके पास 20 क्वेश्चन आ गए। इसका मतलब हिस्ट्री, पॉलिटिकल साइंस, एचपीजी के आपके इंपॉर्टेंट सब्जेक्ट हैं, इनके ऊपर फोकस करना जरूरी है। अब बात करते हैं इंग्लिश की। इसमें आपके पास 15 क्वेश्चन पूछे थे, लेकिन 2020 में, सॉरी 2019 में आपके पास 20 क्वेश्चन थे, 5 क्वेश्चन इंक्रीज हुए थे और 2020 में भी इसमें 20 क्वेश्चन पूछे गए थे। लेकिन दोस्तों यहाँ पे 2020 में जो क्वेश्चन पूछे गए हैं, अगर आप लोग 2019 की बात करें तो वहां पे आपके वोकैबुलरी बेस्ड क्वेश्चन ज़्यादा थे, लेकिन 2020 में आपका ग्रामर ज़्यादा पूछा गया है, जिसमें कि ओवरऑल ग्रामर की बात की गई है, पार्ट ऑफ स्पीच जिसमें नाउन प्रोनाउन, आपके पास एडजेक्टिव, एडवर्ब, इस तरह से सारे सारे ग्रामर को कवर किया हुआ है। अब आप ये नहीं कर सकते हैं कि आपने सिर्फ इंटोनिम, सिनोनिम ही पढ़ने हैं या फिर वोकैबुलरी ही करनी है आप लोगों ने, नहीं, आप लोगों को ओवरऑल इंग्लिश को तैयार करना पड़ेगा। बात करते हैं हिंदी की। दोस्तों हिंदी में 2018 में 10 क्वेश्चन थे, बीस उन्नीस में आपके पास 20 क्वेश्चन थे, इसमें 10 क्वेश्चन इंक्रीज हुए थे। और यहाँ पे अगर आप लोग देखें 2020 में तो यहाँ पे भी 20 क्वेश्चन पूछे गए। दोस्तों हिंदी का जो स्टैंडर्ड था वो भी काफ़ी अच्छा था। इसमें हिंदी में जो क्वेश्चन पूछे गए थे वो ओवरऑल ग्रामर में पूछे गए थे, व्याकरण में पूछे गए थे। तो दोस्तों इसमें आपको बहुत सारी ऐसी किताबें पढ़ने के बावजूद भी जो पेपर था वो नहीं बन रहा था, और लेकिन कहीं कहीं से ऐसे भी था कि आपको डायरेक्ट पेपर जो था वो पूछा गया था। इसके लिए मैंने एक किताब रिकमेंड की है, अगर आप चाहें तो उस किताब को पढ़ सकते हैं, उसका वीडियो बना हुआ है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, नेक्स्ट सब्जेक्ट की बात करते हैं, पॉलिटिकल साइंस। दोस्तों पॉलिटिकल साइंस के 2018 में 9 क्वेश्चन थे, फिर आपके 2019 में 17 क्वेश्चन हुए, जिसमें कि 8 क्वेश्चन जो थे वो इंक्रीज हुए थे। लेकिन अगर आप बात करें 2020 की तो उसमें 20 क्वेश्चन आए, 3 क्वेश्चन आपके इंक्रीज हो चुके हैं। तो पॉलिटिकल साइंस भी अपने आप में सब्जेक्ट वो इंपॉर्टेंट हो गया है, तो इन सब्जेक्ट्स पे आप लोगों को कमांड करनी चाहिए। अब बात करते हैं आपके पास रीजनिंग की। दोस्तों रीजनिंग सब्जेक्ट जो है आपके पास इसमें 2018 में 10 क्वेश्चन थे, फिर इसके बाद आपके पास 2019 में 8 क्वेश्चन आए, 2 क्वेश्चन कम हो गए। अब फिर से इसमें 2 क्वेश्चन कम हो गया 2020 में। तो रीजनिंग के क्वेश्चन ज़्यादा नहीं पूछ रहे हैं।
इसके बाद बात करते हैं करंट अफेयर की, 210 क्वेश्चन थे, फिर आपके 15 क्वेश्चन हुए 2019 में, 5 क्वेश्चन इसमें इंक्रीज हुए, लेकिन 2020 में सिर्फ टोटली 5 क्वेश्चन आए हैं। तो आप लोग देख सकते हैं कि यहाँ पे कौन कौन से सब्जेक्ट जो वो इंपॉर्टेंट हो रहे हैं और किस सब्जेक्ट में ज़्यादा क्वेश्चन पूछ रहे हैं। साइंस में देखें तो साइंस में आपके पास 10 क्वेश्चन थे 2018 में, 20 में भी 10, इसमें कोई भी चेंज नहीं आया था, लेकिन 2020 में भी 10 क्वेश्चन, इसका मतलब हुआ 2018 में भी 10, 19 में भी 10 और 20 में भी 10। साइंस में आपके ओवरऑल 10 क्वेश्चन बन सकते हैं, अगर कम करेंगे तो 8 तक बन सकते हैं। तो दोस्तों यहाँ पे आप लोगों ने देख लिया कि कौन सा सब्जेक्ट इंपॉर्टेंट है। तो यहाँ पे मैं एक बार फिर लोगों को रिमाइंड करवा देता हूँ कि आपने कौन सा सब्जेक्ट पे ज़्यादा ध्यान देना है। सबसे पहले बात करते हैं HP GK को। आप HP GK को अच्छे तरीके से तैयार करें, इकोनॉमिक्स को अच्छे तरीके से तैयार करें, हिस्ट्री, जियोग्राफी आपके पास काफ़ी इंपॉर्टेंट है, इंग्लिश, हिंदी, पॉलिटिकल साइंस, इन सब्जेक्ट को आप लोग अच्छे तरीके से तैयार कर लें। यहाँ पे आप लोगों को थोड़ा रिलैक्सेशन मिल सकती है रीजनिंग में, करंट अफेयर में, साइंस में। दोस्तों ओवरऑल तैयारी करने के लिए आपको मैंने कॉम्बिनेशंस बताया हुआ था कि आपने किस तरह से तैयारी करनी है। तो दोस्तों आप लोगों ने यहाँ पे देख लिया है और यहाँ पे हिस्ट्री का लेवल देखें तो काफ़ी अच्छा था, पॉलिटिकल साइंस का 2020 में लेवल काफ़ी अच्छा था, ज्योग्राफी का लेवल बहुत ही ज़्यादा अच्छा था, क्योंकि वहाँ पे जो क्वेश्चन पूछे गए हैं और आप अगर आप लोग एनसीईआरटी की किताबें पढ़ते हैं तो क्लास सेवन्थ की अगर आप लोग किताब देखें ज्योग्राफी की, उसमें बहुत सारे क्वेश्चन ज्योग्राफी से पूछे गए थे। तो दोस्तों यहाँ पे इस तरह से आप लोग तैयारी कर सकते हैं। और दोस्तों आप किस किस कि, किस एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, किस पोस्ट के लिए आप लोग तैयारी कर रहे हैं, किस जॉब की आप तैयारी कर रहे हैं, अगर आप लोग यहाँ पे बता देंगे तो उसके रिलेटिव आपको मटेरियल भी प्रोवाइड होगा। तो दोस्तों ये आज का वीडियो था, मुझे उम्मीद है कि आपको ये काफ़ी ज़्यादा पसंद आया होगा। फिर भी अगर आपके मन में प्रश्न है तो कमेंट बॉक्स में जरूर टाइप करें। दोस्तों ये वीडियो आपको कैसा लगा आप अपनी राय कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। आप लोगों ने मुझे इतना समय दिया, आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you very much दिल से।